मित्रों और भाइयों बहनों, आप सभी लोगों को लोहड़ी की और मकर संक्रांति की बहुत बहुत बधाइयां। नमस्कार, मैं मनोज कुमार निगम एक बार फिर आप सभी लोगों के समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं कुछ नए विचारों के साथ, कुछ नए विषयों के साथ। सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को लोहड़ी की और मकर संक्रांति की बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं, बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं। सभी लोगों का हार्दिक आभार प्रस्तुत करना चाहता हूं, क्योंकि ये त्योहार लोहड़ी का है और मकर संक्रांति का है। ये कोई एक व्यक्ति के द्वारा मनाने वाला त्योहार नहीं है, ये सामूहिक रूप से मनाने वाला त्योहार है। इस विषय पर आगे चर्चा करने से पहले सबसे पहले मैं अपने सभी व्यूअर्स का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, जिनके सहयोग से, जिनकी आकांक्षाओं और इच्छाओं पर खरा उतरने की वजह से हमारे चैनल का एक वर्ष पूरा होने को है। चौदह जनवरी को हमारे मकर संक्रांति के पावन पर्व पर, पावन दिवस पर हमारे इस The dawn express चैनल का एक वर्ष का कार्यकाल पूरा हो जाएगा। इस समय में आप सभी लोगों के सहयोग से एक लाख से ज्यादा व्यूज और बहुत अधिक मात्रा में सब्सक्राइबर्स हमें मिले हैं। उसके लिए हम तहे दिल से आप लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं, आप लोगों के शुक्रगुजार हैं, आप लोगों के के प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे भी इसी प्रकार से, इसी तरह से आप लोगों का सहयोग मिलता रहे, आप लोगों का प्यार मिलता रहे, इसी कामना के साथ मैं चाहूंगा कि अब हम लोग अपने मुख्य विषय पर, जो कि लोहड़ी का विषय है और मकर संक्रांति का त्योहार है, इन दोनों त्योहारों पर थोड़ी सी एक छोटी सी चर्चा कर लें। लोहड़ी का त्योहार एक ऐसा त्योहार है, एक इतना महत्वपूर्ण त्योहार है पूरे देश के लिए, पूरी दुनिया के लिए, जहां जहां पर भी हम भारतवासी रहते हैं, और विशेष तौर पर पंजाब।
क्योंकि ये त्योहार पंजाब का त्योहार माना जाता है। वैसे तो सभी लोग मनाते हैं पूरी दुनिया में, हम सब लोग उस त्योहार में सम्मिलित होते हैं, शरीक होते हैं, उपस्थित होते हैं, मिल करके मनाते हैं। लेकिन पंजाब में इस त्योहार की जो छटा होती है, जो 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 महत्व है वहां पे, वो एक बिल्कुल अलग है। और उससे उसका आनंद लेने के लिए एक व्यक्ति का आज के इस त्योहार पर पंजाब में अगर वो है तो वो वास्तव में इस चीज का अनुभव कर सकता है कि लोहड़ी के त्योहार वाले दिन, लोहड़ी के दिन सवेरे से लेकर शाम तक कितनी धूम, कितना धमाल होता रहता है। मैं स्वयं अमृतसर में रहा हूं और भाग्यशाली था कि लोहड़ी का त्योहार मैंने अमृतसर में रह के मनाया था, तो मुझे इस बात का पूरी तरीके से अनुभव है, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है कि लोहड़ी वाले दिन सवेरे से लेके शाम तक समय कैसे व्यतीत हो जाता था, लोगों से मिलते जुलते, लोगों के साथ समय बिताते हुए तो पता ही नहीं चलता था। तो लोहड़ी के त्योहार की एक बार फिर अभी हमारे सभी दर्शकों को, सारे व्यूअर्स को बहुत बहुत लोहड़ी दिया लख लख बधाइयां। अब हम बात करेंगे मकर संक्रांति के लिए। मकर संक्रांति का त्योहार हिंदू धर्म और हिंदू मान्यताओं के लिए कितना महत्वपूर्ण त्योहार है, इसका इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि पूरे देश में कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक हर व्यक्ति मकर संक्रांति के त्योहार वाले दिन अपने आप को सौभाग्यशाली समझता है, अपने आप को भाग्य भाग्यशाली समझता है कि वो मकर संक्रांति का त्योहार भगवान के आशीर्वाद से, अपने बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद से, अपने दोस्तों के सहयोग से सबसे मनाता है। और मकर संक्रांति का जो त्योहार है वो जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश करता है उस दिन मनाया जाता है। यानी 14 जनवरी को तकरीबन सवेरे 8 बजे सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेगा। यानी मकर संक्रांति का त्योहार 14 जनवरी 2021 में सवेरे 8 बजे से लेके और अगले दिन सवेरे 4 से 5 बजे प्रातःकाल तक मनाया जाएगा।
मकर संक्रांति के त्योहार का महत्व गंगा से भी बहुत महत्वपूर्ण रूप से जुड़ा हुआ है। तो इससे पहले हम इस विषय पे आगे चर्चा करें, आप सभी लोगों को महाकुंभ के पर्व की हार्दिक बधाइयां, हार्दिक शुभकामनाएं, जो कि हरिद्वार शहर में इस समय चल रहा है। और कल 14 जनवरी को ये, यानी आज 14 जनवरी को ये शाही स्नान के तौर पे मनाया जाएगा। और इस दिन गंगा जी में स्नान करना बहुत महत्वपूर्ण माना गया है, बहुत सुखद माना गया है। कहा जाता है शास्त्रों में कि कुंभ के पर्व पर यदि किसी शाही और महास्नान पे गंगा जी में आप डुबकी लगाते हैं तो आपके सारे पाप से, सारे पापों से आपको मुक्ति मिल जाती है, कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। तो इसलिए एक बार फिर पूरे देश के देशवासियों को और पूरे दुनिया में देशवासियों को, दुनियावासियों को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाइयां। अब हम बात करते हैं अपने चैनल के लिए। The dawn express का एक वर्ष का कार्यकाल 14 जनवरी 2021 यानी आज पूर्ण हो रहा है। इस दौरान हमारे सारे श्रोताओं ने, सारे दर्शकों ने, सारे व्यूअर्स ने जो प्रेम दिया, जो स्नेह दिया, जो सम्मान दिया हमें, उसके लिए भूरी भूरी प्रशंसा करता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, हार्दिक आभार प्रस्तुत करता हूं और कामना करता हूं कि आगे भी हमारे इस The dawn express परिवार को आप लोगों की तरफ से इसी तरह से प्यार, अपनापन और स्नेह और प्रोत्साहन मिलता रहे। The dawn express ने एक लाख से ज्यादा अपने व्यूअर्स क्रॉस कर लिए हैं, पूरे कर लिए हैं, एक साल पूरा होने से पहले, और हजारों की तादाद में हमारे सब्सक्राइबर हो गए हैं। इसके लिए पुनः आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, हार्दिक आभार। अब हम चर्चा करेंगे देश की आज की वर्तमान परिस्थिति के ऊपर। वर्तमान परिस्थिति में इस समय जो किसान आंदोलन चल रहा है देश की राजधानी नई दिल्ली में, उसका प्रारूप अब धीरे धीरे विकराल होता जा रहा है।
और विकराल इस वजह से होता जा रहा है क्योंकि उस उस विषय के ऊपर जो ध्यान देना चाहिए इस देश की सरकार को, इस देश के के सांसदों को, इस देश के की सरकारों को, वो उस पर ध्यान न दिया गया पहले कभी और न अब भी 45-48 दिन का अनशन आंदोलन हो जाने के बावजूद भी उस पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि किसानों को जो ये मुट्ठी भर किसान है, ये मुट्ठी भर किसान, इनका ये आंदोलन है, वरना देश के सभी मुख्य किसान या उनके संगठन देश की सरकारों के साथ में हैं और वो ये कह रहे हैं कि ये किसान आंदोलन बहुत अच्छा है, ये ये किसान कानून जो है, माफ कीजिए, किसान कानून जो तीनों कानून बनाए गए हैं ये किसानों के लिए बहुत अच्छे हैं। जबकि उन्हीं का कहना है कि ये मुट्ठी भर किसान कहते हैं कि ये किसानों के लिए बनाए हुए तीनों किसान कानून, किसान बिल जो हैं, काले कानून हैं। अब इस बात को बहुत गहराई से समझना होगा कि अगर देश के सर्वाधिक किसान या किसान संगठन इस बात से सहमत हैं कि ये कानून देश में किसान के लिए, उसकी खेती के लिए आमूलचूल परिवर्तन करेंगे, तो ये जो सरकारी तंत्र द्वारा कहा जा रहा है कि देश के जो ये मुट्ठी भर किसान हैं दिल्ली के चारों तरफ जो आंदोलन कर रहे हैं, फिर वो ऐसा क्यों सोचते हैं? या तो उनकी समझ में कहीं खराबी है या देश की सरकार उन मुट्ठी भर किसानों को समझा नहीं पा रही है। ये एक बड़ी विचित्र और हास्यास्पद स्थिति है। अभी कुछ दिन पहले खबर आई थी कि पंजाब में, हरियाणा में एक बहुराष्ट्रीय भारतीय कंपनी है, या यूं कहिए अंबानी और अडानी की कंपनियां हैं, जिनका सबसे महत्व, सबसे ज्यादा रोचक विषय इस समय किसानी है। और ये किसान कानून बिल भी कहीं ना कहीं उन्हें लाभ पहुंचाते हुए दिख रहे हैं। उसका सबसे सबसे बड़ी वजह है कि किसानों की जो खेती का पूरे देश में जो जो राजस्व है वो करीब करीब जो बाजार है, राजस्व भी नहीं बल्कि बाजार जो है वो करीब करीब 30 से 35 लाख करोड़ का है। तो ये वो बाजार है जिसने इस महामारी के 8-10 महीने के समय में भी, इतने लंबे कार्य समय में, इतने लंबे समय में इसने जब महामारी की वजह से हर तरफ बेरोजगारी, हर तरफ नकारापन, हर तरफ मुसीबतें, जीडीपी में गोता, सब कुछ था, उस समय पर भी कृषि क्षेत्र ने चार परसेंट की विकास दर को बरकरार रखा और देश के किसानों ने अपना खून पसीना एक करके रिकॉर्ड खाद्यान्नों का उत्पादन किया। तो ये जो बड़ी कंपनियां हैं, ये बड़े धन्ना सेठ हैं, इनको भी ये समझ में आ गया कि ये एक ऐसा क्षेत्र है जो अभी तक हमने नहीं छुआ है। और 30 लाख 40 लाख करोड़ का बाजार कोई छोटा बाजार नहीं होता। लेकिन हास्यास्पद यह है कि इतना बड़ा बाजार होने के बावजूद भी देश में किसानों की स्थिति बहुत दर्दनाक है, दयनीय है। पंजाब में किसान परिवार में प्रति किसान साल की जो अर्थव्यवस्था है उसकी या उसकी कमाई जो है वो तकरीबन दो लाख रुपए के आसपास है, जबकि बिहार के किसानों की स्थिति बहुत दर्दनाक है, अत्यंत दयनीय है और वो मात्र बयालीस हजार रुपए साल का कमाते हैं, यानी साढ़े तीन हजार रुपए महीना। अब आप अंदाजा लगाइए कि एक परिवार जहां पर कम से कम चार से पांच लोगों का सदस्य है, सदस्यों का परिवार है, क्या साढ़े तीन हजार रुपए महीने पे गुजारा कर सकता है? नहीं। इसीलिए इस समय जो सबसे ज्यादा आवाज उठ रही है, सबसे ज्यादा जो हो हल्ला हंगामा मचा हुआ है या आंदोलन जो हो रहा है, वैसे तो अब आज की स्थिति में पैंतालीस अड़तालीस दिन के बाद ये आंदोलन सिर्फ दिल्ली तक सीमित नहीं रह गया है, ये पूरे देश में फैल चुका है।
लेकिन सबसे बड़ी जो ज़रूरत है वो ज़रूरत इस चीज़ की है कि हमको अपने किसानों के प्रति सजग रहते हुए उनकी आकांक्षाओं और अपेक्षाओं को पूरा करने हेतु जो भी अच्छे से अच्छे कदम हो सकते हैं वो हमें उठाने चाहिए। हमें मतलब हमारी सरकार को, जिसने, जिनके हाथ में होता है कानून बनाना, जिनके हाथ में होना होता है उनको निश्चित तौर पर लागू करना, और उन कानूनों की वजह से जो व्यक्ति है समाज में, चाहे वो किसान हो, चाहे वो मध्यम वर्गीय हो, चाहे उच्च आय का वर्ग हो, चाहे ये धन्ना सेठ हो, इन सबका फायदा हो। लेकिन ऐसा दिखता है कि बहुत सालों से देश में केवल जो धन्ना सेठ हैं उनके विषय में तो हमेशा सोचा गया है, जो उद्योगपति हैं, पूंजीपति हैं, उनके विषय में तो हमेशा सोचा गया है, हमेशा एक सॉफ्ट कॉर्नर लेकर के उनके लिए आगे कदम बढ़ाए गए हैं। लेकिन किस, किसानों के प्रति कभी भी ये भावना नहीं रही है। इस समय जो सबसे बड़ी आवश्यकता है वो किसानों के लिए इस समय बहुत अंतर्मन से सोच के, अंतर्मन से विचार करके और उनके लिए जो सबसे अच्छा हो सकता है उसको करने की है। क्योंकि देश में कोई भी सरकार आए, किसी भी पार्टी की सरकार आए, उसको लाने वाला, उसको सत्तारूढ़ करने वाला देश की जनता ही होती है, देश का किसान होता है, देश का गरीब होता है, देश का मध्यम आय वर्ग का व्यक्ति होता है। क्योंकि यदि हम पूंजीपति और उच्च आय वर्ग के लोगों का आकलन करें तो वो शायद मेरे ख्याल से छह सात परसेंट, आठ परसेंट ही है, इससे ज्यादा है ही नहीं। तो हम लोगों की जो सबसे बड़ी प्राथमिकता होनी चाहिए, यानी हमारे सरकार की जो सबसे बड़ी प्राथमिकता होनी चाहिए, वो प्राथमिकता ही होनी चाहिए जो ये हमारा किसान है, हमारा जवान है, हमारा मध्यम आय वर्ग का है, हमारा गरीब है, दलित है, पिछड़ा है, इन सब के बारे में सोचें और इनके उत्थान के बारे में सोचें, इनको आगे बढ़ाने के बारे में सोचें। ये एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है। और अभी जो चर्चा में एक विषय आया था कि पंजाब में बहुत सारे टावर्स हैं किसी मोबाइल, एक मोबाइल कंपनी के, उनके टावर्स को तोड़ा जा रहा है, टावर्स को ख़राब किया जा रहा है और काफ़ी टावर्स के ऊपर ये क्षति पहुंचाना तो एक पब्लिक प्रॉपर्टी की क्षति है, समाज की क्षति है, उसको, उससे हमें दूर रहना चाहिए। आंदोलन शांतिपूर्वक होना चाहिए, शांतिपूर्वक होना चाहिए, लेकिन साथ में सरकारों को भी इस विषय पर ध्यान देना चाहिए कि आंदोलन को शांतिपूर्ण रखने के लिए उनका दायित्व क्या है।
उस दायित्व की पूर्ति उन्हें ही करनी है। आंदोलनरत जितने भी व्यक्ति हैं वो अपने दायित्व की पूर्ति कर रहे हैं और ये एक विश्व में इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये जो आंदोलन दिल्ली के आसपास चल रहा है या पूरे देश में चल रहा है, इतना शांत प्रिय आंदोलन, इतना शांति से चलने वाला आंदोलन जिसने पूरी दुनिया में एक मिसाल कायम की है। और वो मिसाल इसलिए भी कायम की है कि इन्हीं इस, इसी इसी समय में, इसी समय काल में आप हमने सबने देखा कि अमेरिका जैसे इतने बड़े देश, इतने बड़े लोकतंत्र, इतने पुराने लोकतंत्र में किस तरह से लोकतंत्र की धज्जियां उड़ी हैं। और अभी भी वहां पर सरकार और उनकी जो इंटेलिजेंस है वो इस चीज की शंका जाहिर कर रही है कि अभी आने वाले समय में दो पांच दस दिन में भी अभी काफी परेशानियां या तकलीफों का सामना अमेरिका को करना पड़ सकता है। उन सबको देखते हुए वहां से करीब करीब चार गुना, तीन, साढ़े तीन गुने से चार गुने के आसपास हमारे देश की जनसंख्या है। उसके बावजूद हमारे देश में ये आंदोलन कितना शांत, शांति से चल रहा है और आंदोलनकारियों ने कितना शांति का परिचय दिया है और आज भी पूरी शांति से, पूरे आदर और सम्मान के साथ, क्योंकि देश की सरकार है, देश के सर्वोच्च पदों पर बैठे हुए, संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग हैं, उनका आदर, उनका सम्मान होना आवश्यक है। लेकिन उनका, उनको भी ये सोचना आवश्यक है कि हम कम से कम देश के लोगों के लिए, देश के किसान के लिए, देश के जवान के लिए, देश के मध्यम वर्ग के लिए सोचें, उनके विषय में सोचें, उनके परिवारों के विषय में सोचें, उनके बच्चों के विषय में सोचें, उनके भविष्य के विषय में सोचें। ये बहुत आवश्यक विषय है। रोजगार की स्थिति कितनी खराब है इस देश में, इस समय हमारे देश में, ये सर्वविदित है। इस पे भी गौर करना, इस पर भी विचार करना इस देश की सरकारों का ही काम है, क्योंकि पॉलिसी बनाना, उनको कानून में तब्दील करना, उसको अमल में लाना, ये सारे काम देश की संसद करती है, सांसद करते हैं, संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग करते हैं। तो उन सभी लोगों से बहुत बहुत नम्र हृदय के साथ कर्तव्य हाथ जोड़ करके प्रार्थना है कि वो देश के बारे में, देश के किसान के बारे में, देश के जवान के बारे में, देश के नौजवान के बारे में, देश के मध्यम वर्गीय बारे के, मध्यम वर्गीय परिवारों के बारे में, गरीबों के बारे में, दलित के बारे में, पिछड़े के बारे में, युवाओं के बारे में, सबके बारे में सोचें, सबके उत्थान के बारे में सोचें और सबके, सबको साथ लेकर चलने के बारे में सोचें, क्योंकि जब तक हम सब मिलकर के साथ में नहीं चलेंगे तब तक इस देश का समग्र विकास असंभव हो जाता है। कहीं ना कहीं उसमें कमी नजर आने लगती है। तो ये सारी, ये सारे विषय आज थे और बहुत ज़्यादा गहराई में या बहुत ज़्यादा इस विषय पर मैं नहीं जाना चाहता हूं कि कि विषय थोड़ा सा उलझ जाए या विषय को समझने में थोड़ा सा हमें डेटास की या कुछ ऐसे तथ्यों का विवरण देना पड़े, ताकि मैं मैं अपने जितने भी वीडियो बनाता हूं उनमें कोशिश ये रखता हूं कि एक जनमानस के हिसाब से हमारे विचार क्या हो सकते हैं अपने बारे में, समाज के बारे में, अपने परिवार के बारे में, वो मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत करता हूं। और आप लोगों के अपनत्व की वजह से, आप लोगों के अपनेपन की वजह से, आप लोगों की प्रशंसाओं की वजह से मैं बार बार प्रेरित हो जाता हूं कि आप लोगों के लिए कोई नया, कुछ नया विषय, कुछ नई चर्चा आप लोगों के सामने लेके आऊं। और इन्हीं सारी चर्चाओं के साथ एक बार फिर देश की सरकार से, देश के संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोगों से ये विशेष आग्रह है कि इस लोहड़ी पर्व पे, इस मकर संक्रांति के पर्व पे कम से कम अपनी तरफ से वो कुछ ऐसे कदम उठाएं, ऐसे महत्वपूर्ण कदम उठाएं जिनसे देश के लोगों का, देश की जनता का और पूरे समाज का कल्याण हो, भला हो। इन्हीं सब विचारों के साथ एक बार फिर आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस चैनल को इतना भूरी भूरी प्रशंसा देने के लिए, इतना सम्मान देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।